सबको जय मसीह की। मेरे प्रिय भाई और बहनों, आप सबको नमस्कार और मैं स्वागत करता हूं और एक वीडियो में मैं आप सबको स्वागत करता हूं। आज का टॉपिक बहुत खास है। आपका टॉपिक, आज का जो टॉपिक है, इसको सुनने के बाद आपको अच्छा लगेगा, आपका अच्छा महसूस होगा, क्योंकि खबर ही ऐसा है। आपने थंबनेल जरूर देखा होगा, उधर क्या लिखा गया है, उधर जो भी लिखा गया है वो बिल्कुल सच है, इधर कोई भी झूठ नहीं है। उसके पहले मैं कुछ इंसिडेंट के बारे में वर्णन करना चाहता हूँ, मैं बोलना चाहता हूँ। आजकल इस दुनिया में बहुत सारे मसीह सतावट हो रहा है, बहुत सारे church को तोड़ा जा रहा है, बुलडोजर चलाकर तोड़ा जा रहा है, घर को जलाया जा रहा है मसीह लोगों का। ये तो आम बात है, आम बात हो गया है, ये सब हो रहा है। लेकिन इसके अंदर दो तीन ऐसे घटना है जो कि आपको हैरान करने दे, कर देने वाले, जो कि पहला है हमारा उड़ीसा का कंधमाल में एक दंगा हुआ था। जी हाँ, इधर इस तरह का वायलेंस हुआ था, कंधमाल वायलेंस। इधर बहुत सारे मसीह लोगों को मार दिया गया, बहुत सारे पादरी लोगों को जान से मार दिया गया, उनका परिवार को बर्बाद कर दिया गया। तो ये सब हुआ था। बहुत सारे माँ बहन के साथ अत्याचार किया गया, उनका यौन शोषण किया गया था उसी टाइम में। ये था 2008-2009। उसी टाइम बहुत सारा घर को तोड़ा गया, घर को जला दिया गया। उसके बाद हम आते हैं 2023 में। आ, मणिपुर में जो हुआ था आपको पता होगा, मणिपुर वायलेंस। उधर भी ठीक इस तरह का एक घटना हुआ था। उधर भी बहुत सारे church को जला दिया गया, बहुत सारे मसीह भाइयों बहन को जान से मार दिया गया। मेरे पास एक वीडियो है, एक लड़की को टॉर्चर किया जा रहा है, ये जो मसीह विरोधी है उन लोगों के द्वारा टॉर्चर किया जा रहा है, और अंत में उस लड़की को वो होगा, वो होगी सिर्फ आ, मैं सिर्फ अंदाज़ा में ये कहता हूँ, ग्यारह या बारह साल साल होगा उस लड़की का उम्र। इतना छोटा सा लड़की को क्या करते हैं, टॉर्चर करते हैं, उसके बाद हाँ, फायरिंग कर देते हैं पीछे से, वो वहीं से दम तोड़ देती है, मर जाती है। ये मेरे पास वीडियो है, अगर मैं चाहूँ तो अपलोड कर सकता हूँ, लेकिन इच्छा है अपलोड करने का, लेकिन फिर भी मैं नहीं कर सकता, क्योंकि यूट्यूब का भी एक नियम है, एक रूल है। अगर मैं वो वीडियो अपलोड करूँ तो कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक आ जाएगा। कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक में लिखा गया है साफ साफ, तुम कोई डायरेक्ट मर्डर नहीं दिखा सकते, खून नहीं दिखा सकते, ऐसे बहुत सारे नियम है। इसलिए मुझे माफ़ कीजिए, वो वीडियो मैं नहीं दिखा सकता। लेकिन ये हो चुका है उड़ीसा का कंधमाल और मणिपुर में, दोनों जगह में वायलेंस हो चुका है। बहुत सारे मसीह लोगों का घर को जला दिया गया और घर को तोड़ दिया गया, ये सब हो चुका है। उसके बावजूद भी अगर हम देखेंगे और भी बहुत सारे छत्तीसगढ़ में बहुत सारे पास्टर को सताया गया है पिछले दिनों में। एक पादरी को तो जान से मार दिया गया। और दो महीने पहले मैं एक न्यूज़ देख रहा था, एक पादरी का बेटा को जान से मारा गया, मार दिए इन लोगों ने। तो ये सब हिंसा हो रहा है, वायलेंस हो रहा है। लेकिन एक खुशी की बात यह है कि Supreme Court ने ये ऑर्डर दे दिया है कि ये जो घर पर बुलडोज़र चलाना, मसीह लोग के घर हो या फिर कोई church हो, मंदिर हो, किसके ऊपर डायरेक्ट बुलडोज़र नहीं चला सकता कोई भी। ये नियम हो गया है। ये मसीह लोगों के लिए भी अच्छा है, क्योंकि बहुत सारे मसीह लोगों के अंदर ये डर होता रहता है कि हमारा church को क्या तोड़ा जाएगा, ये एक चिंता होता है, डर होता है, पैदा होता है। जब बुलडोजर आता है आ, church को तोड़ने के लिए, तो उधर डर पैदा होता है मसीह लोगों के अंदर कि आज हमारा church को, church बिल्डिंग को तोड़ा जाएगा। ये एक डर होता रहता है। लेकिन अब से कोई भी डर नहीं है। Supreme Court ने ये आदेश कर दिया है, सिर्फ यूपी में ही नहीं, पूरी इंडिया में ये नियम लागू हो गया है। हाँ, सिर्फ ये जब जब ये लागू हो गया है उसके बाद बहुत सारे जगह में ये काम करना शुरू कर दिया है। हमारा उड़ीसा में भी होगा। जितने भी भारत के जितने भी राज्य है पूरे राज्य में ये नियम लागू हो जाएगा बहुत जल्द। ये एक अच्छी खबर है हम लोगों के लिए, आप लोगों के लिए, मेरे लिए, हम जितने भी मसीह भाई और बहन हैं हम सब के लिए ये अच्छी खबर है। जी हाँ, church तोड़ा जा रहा है। और एक पॉइंट मैं आ, कहना चाहता हूँ, उसके बाद मैं बंद करूँगा। तो मेरे प्यारे भाई और बहनों, church का मतलब कोई बिल्डिंग नहीं होता है। बहुत सारे मसीह विरोधी ऐसे है जिन लोगों के अंदर ये चिंताधारा है, ये सोच रहेगी ये उनका church है, ये हमारा church नहीं है। वो तो सिर्फ बैठकर परमेश्वर की आराधना करने के लिए एक घर है, मामूली सा घर है। church क्या है? church वही है जिधर परमेश्वर का आराधना होता है, वही church है। चाहे वो घर के अंदर हो या घर के बाहर हो या फिर पेड़ की नीचे हो या फिर कोई जंगल के अंदर हो, जिधर भी परमेश्वर का आराधना होता है, एक हाथ दो तीन चार जितने भी आदमी हो, जिधर परमेश्वर का आराधना होता है, प्रार्थना होता है, उसको हम church कहते हैं। इस बिल्डिंग church नहीं है, ये सिर्फ एक बिल्डिंग है। ये बिल्डिंग क्या करता है, इसमें सिर्फ एक ही फायदा है, आ, हम सारे लोग मिलकर एक घर के अंदर बैठकर आराम से परमेश्वर का आराधना कर सकते हैं, ये उसका फायदा है। लेकिन ये church नहीं है। जो लोग सोच रहे कि हम church तोड़ दिए, तुम्हारा क्या औकात है, तुम church तोड़ सकते हो? अगर church तोड़ सकते हो तो जाकर उधर ही तोड़ो जिधर आराधना होता है, उधर नहीं कर सकते। सबको जय मसीह की। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।